नमस्कार, मैं हूं Rahila Rehman और आप सभी का स्वागत करती हूं Crystals Aur Hum में। दोस्तों, crystals ऑर्नामेंट्स की तरह यूज होते हैं, crystals डेकोरेशन पीसेस की तरह यूज होते हैं, लेकिन क्या crystals सिर्फ खूबसूरती बढ़ाने का एक साधन होते हैं हमारी ज़िंदगी में, या फिर वाकई इनका हमारी ज़िंदगी में कोई और महत्व भी होता है? तो दोस्तों, Crystals Aur Hum में आज हम जानने की कोशिश करेंगे हर उस सवाल का जवाब जो हमारे केयर वर्ल्ड के दर्शक हमसे अक्सर जानना चाहते हैं, और इसमें हमारी मदद करेंगे crystals के जाने माने एक्सपर्ट Anup Agarwal जी। तो आइए स्वागत करते हैं Anup Agarwal जी का। अनूप जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार।
नमस्ते। अनूप जी, crystals आखिर करते क्या हैं? सबसे पहले तो मैं आपसे यही जानना चाहूंगी।
Crystals के अंदर वो शक्ति है जो हमारी किसी भी तरह की समस्याओं का समाधान कर सकते हैं।
जी।
यानी अगर हमारी आर्थिक समस्या है, मानसिक है, सामाजिक है, पारिवारिक है और हमारी अपनी शारीरिक कोई समस्या है, इनके अंदर वो मिनरल्स हैं जिससे आप किसी भी तरह की समस्या का समाधान ले सकते हैं।
जी।
सबसे बड़ी चीज़ ये है, इसका एस्ट्रोलॉजिकल वैल्यू नहीं है, ये सारा साइंस के ऊपर बेस्ड है।
हम्म। बिल्कुल, लेकिन क्रिस्टल जैसे आपने बोला हमारी हर समस्या का समाधान है, किस तरीके से ये यूज़ किए जाते हैं? क्या इनको चार्ज किया जाता है? क्या होता है इनके साथ?
ये नेचुरल मिनरल्स हैं जो प्रकृति से हमें मिलते हैं, कोई नदी से, कोई हमें पहाड़ों से, कोई माइन से, हर तरफ से हमारे पास आते हैं।
जी। हम्म। जी जी।
और इनके अंदर वो नेचुरल मिनरल्स कंपोजिशन है।
हम्म।
जैसे आप कोई टैबलेट खाते हैं उसके अंदर सॉल्ट्स होते हैं, मिनरल्स होते हैं, लेकिन नॉर्मल कोर्स में हमें ये भी नहीं पता कि जो टैबलेट हम खा रहे हैं उसके अंदर क्या-क्या सॉल्ट हैं।
जी जी। जी।
हम सिर्फ एक टैबलेट खा लेते हैं और ये कह देते हैं हमने लाल वाला कैप्सूल खाया था या हरे वाली गोली खाई थी, नॉर्मल कोर्स में।
हाँ, अक्सर मैंने सुना है। जी जी।
लेकिन यहाँ पे जो ये मिनरल्स हैं ये हमारी बॉडी के साथ टच करके काम करते हैं। हमारे स्किन के अंदर पोर्स हैं और जिन्हें हम रोम छिद्र जिसे कहते हैं, और जब ये कांटेक्ट में आते हैं क्रिस्टल तो उसके अंदर से मिनरल बॉडी एब्जॉर्ब करती है।
ओके। हम्म हम्म।
ये सेम वही प्रिंसिपल है जैसे हमारे को कोई पेन हुआ तो आपने एक ऑइंटमेंट लगाया अपनी बॉडी के ऊपर।
ओके।
अब ऑइंटमेंट में कैसे काम किया, जो मिनरल था वो स्टिमुलेट हुआ सिस्टम के अंदर और आपको पेन से रिलीफ आ गई।
यहाँ पे हम लोग सबसे पहले उसका रूट कॉज पता करते हैं और फिर उसी तरह का हम मिनरल उनको देते हैं।
जी। ओके, तो ये crystals आपकी बॉडी में जो मिनरल्स होते हैं वो आपकी बॉडी एब्जॉर्ब कर लेती है क्रिस्टल से, और उसी के ज़रिए जो आपकी जो प्रॉब्लम्स होती हैं वो धीरे धीरे ठीक होती हैं।
जी। जी। जी।
तो वाकई दोस्तों crystals जो होते हैं वो सिर्फ एक डेकोरेशन का सामान नहीं होते, बल्कि अगर उनका देखा जाए तो आपकी ज़िंदगी पे बहुत गहरा असर भी पड़ सकता है, आपकी प्रॉब्लम्स को भी वो सॉल्व कर सकते हैं। एक और सवाल हमारे दर्शक अक्सर हमसे पूछते हैं अनूप जी, कि जैसे रेकी होती है उसमें भी crystals यूज़ किए जाते हैं, तो क्या वो crystals और ये crystals सिमिलर हैं, रिलेटेड हैं, या फिर वो डिफरेंट होते हैं?
जो ये crystals हैं इनके अंदर अपनी नेचुरल पावर्स हैं और यहाँ पे जो रेकी में जो crystals यूज़ करते हैं उस पे उन्होंने अपना एक मिथ बना रखा है कि इसको हमें एनर्जाइज करना है।
हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म, हम्म।
यहाँ मैं एक छोटा सा क्वेश्चन उन लोगों से पूछता हूँ, अगर हम क्रिस्टल को एनर्जाइज कर सकते हैं, चार्ज कर सकते हैं, तो इसका मतलब ये हुआ कि वो क्रिस्टल से ज़्यादा हम लोग एनर्जाइज्ड हैं और हम उन्हें कमांड दे रहे हैं कि ये काम करना है।
एग्जैक्टली, हाँ।
तो अगर हम ज़्यादा पावरफुल हैं तो यूज़ क्यों करूं? सिंपल सी बात है। यहाँ पे ये crystals को हम चार्ज नहीं कर सकते, इनसे हम एनर्जी लेते हैं, इनसे हम चार्जिंग लेते हैं।
जी।
इनको कोई चार्जिंग करने का कोई मेथड नहीं है, कोई कुछ नहीं है।
ओके। हम्म, हम्म।
हाँ, एक सिंपल सादे पानी से ज़रूर धोना है फॉर हाइजीन पर्पस, क्योंकि जब भी आप क्रिस्टल को होल्ड करेंगे, घर पे रखेंगे, तो उस पर एक डस्ट, एक नॉर्मल एक सफाई के लिए, जैसे आप अपने घर पे डस्टिंग करते हैं उसी तरह से इसकी क्लीनिंग है।
जी, जी। हाँ, हाँ, हाँ। जी। ओके।
एक सबसे बड़ी चीज़ बताऊँ, कुछ क्रिस्टल ऐसे हैं जो एनवायरनमेंट के साथ इफेक्ट करते हैं।
मतलब?
मतलब अगर आप लोगों के हस्बैंड वाइफ के बीच में या घर परिवार के अंदर वातावरण बहुत नेगेटिव है या भारी रहता है या घर में घुसने की इच्छा नहीं है, कुछ भारीपन सा लगता है, वहाँ हम कुछ crystals को प्लेस करते हैं। वो क्रिस्टल जितना नेगेटिव वातावरण है उसको वो एब्जॉर्ब कर लेते हैं।
एग्जैक्टली, मैं ये आपसे ज़रूर पूछूंगी कि पता कैसे चलता है, क्योंकि कहीं ना कहीं दिमाग में हमारे दर्शकों के भी ये सवाल बहुत आता है कि आखिर हमें कैसे पता चलेगा। आप तो एक्सपर्ट हैं, बता सकते हैं, लेकिन उनको कैसे पता चलेगा। लेकिन उससे पहले मैं अपने दर्शकों को एक बात बता दूं कि बहुत सारे हमारे ऐसे दर्शक होंगे जो स्टार्टिंग से हमारा ये एपिसोड नहीं देख पाए होंगे, तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, चिंता मत कीजिए, क्योंकि हम आपकी सुविधा के लिए इस एपिसोड को रीटेलीकास्ट ज़रूर करेंगे। Crystals Aur Hum देखना मत भूलिएगा। अनूप जी, कैसे पता लगेगा इस बात का कि अब हाँ।
आपने बिल्कुल सही क्वेश्चन कहा है, ये अक्सर लोगों की क्वेश्चन होती है, क्वेरी होती है।
जी।
देखिए, कोई भी क्रिस्टल है, मैं उसके बारे में कोई डेटाबेस नहीं दूंगा कि अगर आप इसको पकड़ेंगे तो आपको ऐसा लगेगा, ऐसा कुछ नहीं कहूँगा, क्योंकि अगर मैंने कहा कि इसको पकड़ेंगे और आपको ऐसा महसूस होगा तो क्या होगा?
हम्म, हम्म। हाँ, हाँ। हम्म।
अब आपका ध्यान सिर्फ उस पर्टिकुलर एक्शन पे है।
जैसे हम लोग मेडिटेशन करते हैं तो मेडिटेशन पे आप एक स्टेप्स को फॉलो करते हैं, तो वहाँ क्या नतीजा होता है कि मेडिटेशन तो बहुत लोग कर रहे हैं लेकिन नतीजा नहीं मिल पाया। क्यों नहीं मिल पाया? क्योंकि हम कंसंट्रेट कर रहे हैं कंसंट्रेशन के लिए।
जी जी जी।
तो आप उस स्टेप्स को कहीं भूल ना जाएं, उसके लिए आप लगे हुए हैं।
हम्म हम्म।
तो यहाँ पे हमारे को इम्पॉर्टेंट है कि हमारा कोई डेटाबेस नहीं है। आप जब यूज़ करेंगे तो उसमें अपने आप ही आपको फील होगा और वो फीलिंग आप ही एक्सप्लेन कर सकते हैं।
अनूप जी, बहुत देर से मैं ये देख रही हूँ कि काफ़ी अलग अलग टाइप के crystals यहाँ पे रखे हुए हैं, तो क्या शेप भी इफेक्ट करता है?
हाँ, शेप ऐसा कोई इसका इफेक्ट नहीं है।
जी, शेप।
अब मुझे आपको चार मिनरल्स देने हैं, तो एक क्रिस्टल के अंदर चारों मिनरल हम मिला नहीं सकते, तो दो पकड़ने के दे दिए, एक की माला दे दी, दो छोटे छोटे अलग स्टोन दे दिए।
हम्म हम्म। अच्छा। हम्म हम्म।
डिपेंड अपॉन कि आपको कितने मिनरल्स चाहिए।
ओके।
प्रॉपर्टी सब में एक है।
हम्म हम्म।
अक्सर हमारे पास कई लोग आते हैं कि क्या साइज़ मैटर करता है कि बड़ा स्टोन या छोटा स्टोन। मिनरल तो वही है, सिर्फ बड़े छोटे का इतना है कि आपको होल्ड करने के लिए कौन सा कन्वीनियंट है।
जी।
मेरी तरफ से बड़ा पीस ले जाओ।
अच्छा। <laughs> मतलब छोटा भी उतना ही इफेक्ट करेगा, बड़ा भी उतना ही इफेक्ट करेगा, सिर्फ क्रिस्टल वो होना चाहिए।
करेक्ट, बस मिनरल वो चाहिए जो एग्जैक्ट मिनरल है।
एग्जैक्टली। Okay.
अगर आपने वैसे कोई मिनरल ले लिया तो बॉडी एक्सेप्ट ही नहीं करेगी, फिर आप कहेंगे मुझे कोई फ़ायदा नहीं हुआ।
अच्छा, crystals की कैटेगरीज क्या क्या हैं, किस तरीके के होते हैं और कौन कौन से crystals होते हैं?
ये अक्सर लोग मेरे से पूछ लेते हैं, crystals बहुत तरह के हैं और इनके ऊपर पूरी एनसाइक्लोपीडिया भी है और पूरी सब चीज़ें नेट पे अवेलेबल भी हैं।
जी। ओह गॉड।
यहाँ पे जो मिनरल्स हैं, अक्सर जो डेटा अवेलेबल होता है नेट के ऊपर, उसमें एक क्रिस्टल का नाम लिखा हुआ है और उसके एडवांटेजेस लिखी हैं।
जी।
तो नॉर्मल क्या करते हैं लोग, उस पर्टिकुलर क्रिस्टल को यूज़ कर लेते हैं, लेकिन ऐसा पॉसिबल नहीं है क्योंकि जब तक उसके साथ एक कॉम्बिनेशन दूसरा नहीं आएगा तो इसका इम्पैक्ट पूरा नहीं आएगा।
जी। एग्जैक्टली। कॉम्बिनेशन मतलब?
मतलब जैसे आप घर पे सब्जी बनाते हैं तो उसके अंदर खाली मैं चाट मसाला डाल दूं तो क्या सब्जी टेस्टी बन जाएगी?
जी। बिल्कुल नहीं।
उसके अंदर मुझे चार इंग्रेडिएंट्स और डालने पड़ेंगे, तभी उसका एक प्रोपोर्शनेट पूरा बैठेगा।
एग्जैक्टली।
हमारा सबका मेटाबॉलिज्म अलग अलग है, तो खाली एक क्रिस्टल या दो क्रिस्टल मैंने नेट पे देखा या मैंने डेटा लेके अगर यूज़ करूँगा तो फ़ायदा नहीं होगा।
हम्म हम्म हम्म। एग्जैक्टली।
फिर क्या कहेंगे, नहीं नहीं इसमें कोई फ़ायदा नहीं है। या मैं एक
हाँ, तभी कहते हैं half knowledge is very dangerous.
मैं एक चीज़ और बता दूं यहाँ पे हाथ के हाथ कि यहाँ पे crystals और जेम्स में बहुत अंतर है।
जी। जी।
जेम्स जो हैं वो Astrology बेस पे हैं और वो अपना अंगूठी के तौर पे आप लोग पहनते हैं, लेकिन इन चीज़ों के उनसे कोई लेना देना नहीं है, एस्ट्रोलॉजिकल वैल्यू नहीं है, ये सारा साइंटिफिक वैल्यूज़ हैं।
जी जी। अच्छा, लेकिन देखने में जो वो अंगूठियाँ होती हैं वो बिल्कुल crystals की तरह होती हैं, क्या वो crystals नहीं होते?
नहीं, वो crystals नहीं, वो स्टोन्स हैं, जेम स्टोन्स हैं।
Okay।
यहाँ पे सबसे पहले gem stone, semi precious stones और उसके बाद crystals और उसके बाद नॉर्मल स्टोन्स।
हम्म हम्म।
तो इस तरह से ये कैटेगरी चलती है।
ओके। ग्रेट।
मतलब जैसे जैसे पहाड़ों में ये बनते जाते हैं, माइन से मतलब चलते हैं, तो एज के हिसाब से इनके अंदर प्योरिटी और कंप्रेशन आता है।
हाँ, हाँ, हाँ। हम्म, हम्म। ओके।
और ये अगर मैं आपको सिंपल सी एक भाषा में समझाऊं कि एक स्पेशलाइज्ड है और एक सेमी स्पेशलाइज्ड है और एक रॉ है, तो इस तरह से इनमें फ़र्क आता है।
हम्म, हम्म। ओके।
लेकिन मिनरल प्रॉपर्टी एक ही होती है, लेकिन वो सिर्फ एक ही काम को कर सकता है जेम, बाकी और काम को नहीं कर सकता।
हम्म, हम्म,
लेकिन अगर रूबी की मैं बात करूं, रूबी एक काम करेगा, लेकिन जो रूबी का रॉ पे चलते हैं, जिसमें से रूबी निकलता है, वो आपके मल्टीपल पर्पसेस को सॉल्व कर सकता है।
हम्म, जी। ओके। तो दोस्तों, अगर आप क्रिस्टल ले आते हैं बिना एक्सपर्ट की गाइडेंस में तो उसका नेगेटिव इफेक्ट तो नहीं होगा, लेकिन उसका फ़ायदा भी आपको नहीं होगा। तो इसके लिए एक्सपर्ट गाइडेंस की ज़रूरत है। हमें उम्मीद है कि हमारे आज के एपिसोड में बहुत सारे सवाल ऐसे होंगे जो आपके मन में होंगे और उन्हें अनूप जी ने सॉल्व कर दिया होगा। अगर फिर भी आपके मन में कोई शंका रह गई है तो आप हमें बेहिचक कॉल कर सकते हैं, कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। हमारी कॉन्टैक्ट डिटेल्स हैं।
122 Jaina tower 1, district centre, Janakpuri, New Delhi 110058। हमारे फोन नंबर्स हैं nine one nine seven one seven six five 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 double seven, nine one nine eight nine nine two nine one two zero two, zero double one four five six five one six one five. सुबह नौ बजे से रात नौ बजे तक। हमारी वेबसाइट है W W W dot Satyamani dot O R G. Email I D है info at Satyamani dot O R G.
Anup ji, आप हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद रहे और इतनी अच्छी इन्फॉर्मेशन आपने हमें दी Crystals के बारे में, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you.
Thank you. तो दोस्तों, Crystals अगर आप चाहें तो अपनी ज़िंदगी में इस्तेमाल कर सकते हैं अपनी ज़िंदगी को और ज़्यादा खूबसूरत बनाने के लिए। हमें उम्मीद है कि आज के इस एपिसोड में बहुत सारे ऐसे सवाल होंगे आपके जिनका जवाब आपको मिल गया होगा। अगले एपिसोड में फिर होगी आपसे मुलाकात, लेकिन तब तक के लिए आप खुश रहिए और अपना ख्याल रखिए, क्योंकि हमें आपकी फिक्र है।